Hello, welcome to my messy world. और आज मैं बताने जा रही हूँ मेरी Kedarnath journey in details. Video थोड़ा ब्लरी और शेकी हो सकता है, पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। तो जो केदारनाथ यात्रा में जाएंगे उनके लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद होगा, और जो नहीं भी जा रहे वो भी देखें, क्योंकि इस वीडियो के ज़रिए आप केदारनाथ बाबा के दर्शन कर सकते हैं।
तो मेरी जर्नी स्टार्ट हुई है नॉर्थ ईस्ट के सिलचर से और सीधा पहुंच गई दिल्ली। दिल्ली पहुंचते ही हम कश्मीरी गेट गए, वहाँ पर टिकट कराया, खाना खाया और कश्मीरी गेट से हमारी बस निकल गई ऋषिकेश के लिए। ये जर्नी सात से आठ घंटे की जर्नी है और हमें पहुँचते पहुँचते काफ़ी देर हो गई थी। लगभग तीन साढ़े तीन बजे कश्मीरी गेट टर्मिनल से हमारा बस निकला था और हमें पहुँचते पहुँचते पौने ग्यारह ग्यारह बज गए थे, तो काफ़ी रात हो गई थी।
यहाँ से टिकट भी आपको रिजनेबल प्राइस में मिल जाएगा, सात सौ आठ सौ में एक जन का हो जाता है। पर आपको बहुत सारे बसेस मिलेंगे, वोल्वो बस में अलग चार्जेस है, तो आप अपने प्रेफरेंसेस से चूज़ कर सकते हैं। रास्ते में खाना वाना खाने के लिए बस रुकती है, तो खाना वाना खा के फिर से हमारा जर्नी शुरू हो गई ऋषिकेश के लिए। रात के ऑलमोस्ट ग्यारह बजे हमारा ऋषिकेश तक का सफ़र पूरा हो चुका था। काफ़ी सुनसान एरिया था, पर होटल मिलने में कोई भी परेशानी नहीं हुई, इजीली मिल जाता है।
जर्नी काफ़ी टायरिंग था, तो और वीडियोस लेने की शक्ति क्षमता कुछ भी नहीं था, तो होटल गई और रेस्ट किया। अब सीधा चलती हूँ डे टू पे।
डे टू हमारा स्टार्ट हुआ लगभग साढ़े चार पाँच बजे, पर हमें लेट हो गया था क्योंकि कुछ बसेस पहले ही चली गई थी। तो हमने भी थोड़ा जल्दबाजी दिखाई और पानी वगैरह ख़रीद के बस में बैठ गई टिकट करा के। और फिर बाबा केदारनाथ का नाम लेते हुए हमारा बस स्टार्ट हो गई ऋषिकेश से सोनप्रयाग के लिए। पहाड़ों की सुबह तो वैसे भी बहुत ज़्यादा खास होती है और ये और भी स्पेशल बन जाता है जब आप ऋषिकेश में हो और केदारनाथ यात्रा पे जा रहे हो। बस जिस रास्ते से गुजरती है वहाँ से आपको राम झूला, लक्ष्मण झूला और बहुत सारे मंदिर, नदियाँ सब कुछ दिखाई देती है। अगर आप बस से जा रहे हो तो ट्राई करना कि आपको राइट साइड की सीट मिले, क्योंकि वहाँ से व्यू बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और सब कुछ वहाँ से दिखाई देता है। हम सामने की सीट पे बैठे थे तो हमें भी काफ़ी अच्छा दर्शन हुआ हर चीज़ का, तो इसके कोई रिग्रेट नहीं है। और हमारे पायलट भैया बस चला नहीं रहे थे, उड़ा रहे थे। वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस थे, देखने से लगता है, तो डर वर नहीं लगा, तो हमने जर्नी बहुत ही ज़्यादा एंजॉय किया। हर मोड़ डगर से होते हुए हम भोले बाबा के करीब जा रहे थे। वैसे तो भोले बाबा हर जगह ही है, पर केदारनाथ की बात ही कुछ अलग है। और हाँ, बीच में कभी ऐसी सड़क भी मिल सकती है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर रेस्क्यू टीम हमेशा तैनात रहती है, तो कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो वो लोग जल्द से जल्द सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो हमारे यहाँ पर भी थोड़ा टाइम लगा था, पर जल्दी से एक ट्रैफिक क्लियर हो गया।
और हम प्राकृतिक सुंदरता के लुत्फ़ उठाते हुए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड, बहुत ही ज़्यादा उत्साह के साथ हम आगे बढ़ रहे थे केदारनाथ पहुँचने के लिए। यहाँ पर हर थोड़ी देर में आपको नदियाँ देखने को मिलेगी और हर नदी का अलग अलग इम्पोर्टेंस है। और पूछने पर पता चला कि ये अलकनंदा रिवर है जो बद्रीनाथ से होकर यहाँ तक आई है। केदारनाथ से भी एक नदी आती है जिसका नाम है Mandakini and there is a point जहाँ पर अलकनंदा एंड मंदाकिनी मिलते हैं। और मंदाकिनी का जो वाटर है वो पूरा ग्रीन है और अलकनंदा का तो आप देख ही रहे हो, तो वो बिल्कुल मतलब दिखाई देता है कि दो नदियाँ मिल रही है, जो कि इस वीडियो में नहीं है क्योंकि मैं इसका वीडियो नहीं ले पाई। और धीरे धीरे हम केदारनाथ की ओर बढ़ रहे थे। यहाँ के जो रास्ते हैं ना काफ़ी छोटे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे किसी के आंगन में गाड़ी चल रही हो। पर धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं इसी रास्ते से ही। लगभग 9 से 10 घंटे की जर्नी तय करने के बाद हम पहुंच चुके हैं सोनप्रयाग। यहाँ पर होटल मिलना काफ़ी इजी है, पर शर्त यह है कि पीक टाइम ना हो। अगर पीक टाइम रहेगी, ज़्यादा रश रहेगा तो रूम मिलने के चांसेस थोड़ा कम है। लोग हेलीकॉप्टर से केदारनाथ जा रहे थे, पर हमें वहाँ जाके पता चला कि हेलीकॉप्टर राइड लेने के लिए हमें फाटा जाना पड़ेगा जो 20-25 किलोमीटर आगे है, तो टाइम भी नहीं था, तो हमने ये प्लान ड्रॉप कर दिया। फिर खाना वाना खा के रेस्ट किया और सीधा डे थ्री सुबह के तीन बज के छब्बीस मिनट नहा धो के एकदम तैयार। और यहाँ पर शुरू होती है आज की जर्नी सोनप्रयाग से गौरीकुंड तक जाने के लिए। यहाँ पर मैं एक और बात कहना चाहती हूँ कि अगर आप लोग जा रहे हो तो सोनप्रयाग के आगे जो पोर्शन है ऊपर, वहाँ जाके रुकने की कोशिश कीजिए, क्योंकि सुबह सुबह वहाँ से निकलना थोड़ा आसान होता है। यहाँ कुछ आगे आने के बाद ही आपको लाठी, रेनकोट वगैरह मिल जाएगा, तो अगर पैसे बचाना हो तो यहाँ से ख़रीद लो, क्योंकि आप जितना ऊपर जाओगे दाम इतना ही ऊपर जाता रहेगा। और फिर थोड़ा आगे जाते ही आपको शेयर्ड गाड़ी मिल जाएगी जो आपको गौरीकुंड तक छोड़ देगी। आप जितनी जल्दी जितनी सुबह निकलेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि पहाड़ों में कब कहाँ वक्त लग जाता है पता नहीं चलता। और अगर आपको टाइम से पहुंचना है तो आप जितना जल्दी निकलेंगे उतना ही अच्छा होगा आपके लिए। और फिर भोले बाबा का नाम लेते हुए, जय केदारनाथ बोलते हुए, जयकारा लगाते हुए हमारे ड्राइवर साहब ने गाड़ी स्टार्ट कर दी और हम चले गौरीकुंड की ओर।
और गौरीकुंड के लास्ट पॉइंट में हम उतर गए। यहाँ से ये छोटी छोटी गलियाँ, तंग गलियों से होकर हम आगे बढ़ते रहे। हमने पहले सोचा था कि हम पैदल ही चढ़ेंगे, पर एक गलती कर लिया था। बैग में काफ़ी वज़न था, जिसके कारण चलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रही थी। हमारे पास वक्त भी काफ़ी कम था तो उसी वक्त के अंदर हमें दर्शन करके वापस आना था तो इसलिए हमने कोई रिस्क नहीं लिया कि चलते चलते अगर लेट हो गया तो गड़बड़ हो जाएगी। तो हमने खच्चर जो है वहाँ पर आसानी से मिल जाता है तो हमने खच्चर पे जाने का डिसीज़न लिया।
तो हमारा फिर से जर्नी शुरू हुआ, पर इस बार खच्चर के ऊपर बैठ के। और धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे थे और सुबह भी हो रही थी तो अलग ही एक फीलिंग था कि हम पहुँच रहे अल्टीमेटली। इतने दिनों का ड्रीम था केदारनाथ जाने का तो अभी वो ड्रीम में जी रही थी तो वो मोमेंट बहुत ही ज़्यादा स्पेशल था। और धीरे धीरे सुबह हो रही थी और सबसे मज़ेदार बात ये है कि केदारनाथ ट्रैक पे सुबह होते हुए देखना ये अपने आप में एक बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही स्पेशल फीलिंग्स है। और जिधर भी देखो, कहीं पर भी देख लो, मुँह से सिर्फ यही निकलेगा, वाह इतना सुंदर। यहाँ जाने के बाद सुंदरता का डेफिनेशन ही चेंज हो गया। यहाँ पर मैं एक और बात कहना चाहती हूँ कि अगर आप लोग जा रहे हो तो साथ में कुछ खाने का लेके जाओ, जैसे चॉकलेट बार, प्रोटीन बार, ये सब, जिससे आपके पेट में कुछ रह सकता है। हमने कुछ नहीं लिया था और हमें काफ़ी मुश्किलों के सामना करना पड़ा। इस ट्रैक में आप जैसे जैसे आगे बढ़ते रहोगे आपको सरप्राइजेस मिलती रहेगी। जैसे नेचर ने प्लान करके रखा हो कि आप यहाँ पर आओगे तो आपको ये सरप्राइज़ मिलेगी। और ये एक बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही सुंदर सरप्राइज़ है जो एक्सपेक्ट नहीं किया था। हमने लगा था कि हम ऊपर जाएंगे उसके बाद ही हमें ये देखने को मिलेगा जो हमने फ़ोटोज़ में देखा था, पर हमने तो ये यहाँ पर ही देख लिया। तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट थी आगे और क्या-क्या होगा ये सोचकर।
यहाँ पर छोटे छोटे दुकान स्टॉल्स मिल जाते हैं, पर यहाँ का जो चीज़ों का दाम है, प्राइस है, वो बिल्कुल आसमान के लेवल पे है। वैसे रास्ता भी काफ़ी मुश्किल है, लाने में काफ़ी दिक्कत होती है, पर पाँच रुपए की मैगी साठ रुपए में खाना थोड़ा सा थोड़ा सा पॉकेट फ्रेंडली बिल्कुल नहीं है। और ऑप्शन ना हो तो खानी पड़ती है, क्योंकि पैसा तो कोई मरने के बाद लेके जाएगा नहीं, तो उससे अच्छा है कि मैगी ही खा ले, मरने से तो बच जाएगा। तो मैगी, चाय, पकौड़े सब कुछ यहाँ पर मिलता है, पर काफ़ी महंगा है। महंगा नहीं, काफ़ी ज़्यादा महंगा है।
क्योंकि ये रास्ता काफ़ी टफ है तो कोई रिस्क लेने का चांस ही नहीं था। और ठंड भी काफ़ी ज़्यादा था तो चाय तो बनती ही है। तो हमने यहाँ पर रुक के थोड़ा चाय पी लिया, पर चाय की कप जो है वो हिल रही थी। ये कोई मतलब फ़ोटो या वीडियो के लिए नहीं था, ये ठंड के कारण हिल रही थी ऐसे। तो चाय पीने के बाद फिर से हम शुरू हो गए हमारे रानी के ऊपर बैठ के हम पहुँच गए केदारनाथ घाटी में। खच्चर से जो लेके आते हैं वहाँ पर ही उतारते हैं। इसे आप खच्चर स्टैंड भी बोल सकते हो। तो यहाँ से मंदिर लगभग चार पाँच किलोमीटर आगे होगा शायद, मुझे एग्जैक्ट मालूम नहीं है। और ठंड के कारण हमारा हालत बिल्कुल ही ख़राब हो चुकी है। तो अभी चाय की ज़रूरत है और साथ में कुछ खाने के लिए, क्योंकि काफ़ी देर हो चुकी है, बारह साढ़े बारह बज चुके हैं। और वहाँ से जा रहा है एक हेलीकॉप्टर येलो कलर का और नॉन स्टॉप एक के बाद एक, एक के बाद एक जाता ही रहता है। तो देख के भी बहुत ही अच्छा लगता है। और वहाँ फिर से ठूसने के बाद, अपनी पेट पूजा करने के बाद हम वहाँ से निकल गए और मंदिर के लिए हम रवाना हो गए। काफ़ी दूर था अभी भी, पर एक्साइटमेंट थी बहुत ही ज़्यादा। और ये मंदिर का गेट गेट से भी काफ़ी दूर है, तो गेट में आने के बाद भी आ, ऐसा लग रहा था कि कब दिखाई दे, कब नज़र में आए, कब नज़र में आए। वहाँ पर लोग टेंट लेके जा रहे थे। और यहाँ मैंने एक्सपीरियंस किया ज़िंदगी का पहला स्नोफॉल केदारनाथ धाम में। उफ, ये मोमेंट तो बिल्कुल बिल्कुल क्या बताऊँ, मैं बयान ही नहीं कर सकती, बस समझ लीजिए आप लोग।
यहाँ पर हर चीज़ खूबसूरत है, पर हमारे पास टाइम बहुत ही कम था, टाइम लिमिट थी, तो हम जितना जल्दी हो सके हमें मंदिर तक पहुँचना था ताकि दर्शन हो जाए और हम वहाँ से निकल गए। और फिर नज़रों को सुकून मिला जब मेरे भोले बाबा के दर्शन हुए। हम देखते ही देखते पहुँच गए केदारनाथ मंदिर में। और यहाँ पहुँचने के बाद तो बिल्कुल बिल्कुल थकावट महसूस ही नहीं हो रही थी। इतना अच्छा लग रहा था, इतना एनर्जेटिक फील हो रहा था कि कब मैं जाऊँ और बाबा को देखूँ। यहाँ पर मैं एक और बात बताना चाहती हूँ कि अगर आप ग्रुप में आ रहे हो तो आपको रूम आठ हज़ार से मिल सकता है और डॉर्मेटरीज भी अवेलेबल है, तो टेंट भी मिल सकता है, तो सब कुछ पॉकेट फ्रेंडली है, तो यहाँ पर इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। तो जल्दी से मैं रूम में गई, अपना बैग रखा, फ्रेश हुई और आ गई लाइन में बाबा के दर्शन करने।
सौ बात की एक बात, अगर आपने सोचा है कि केदारनाथ धाम आना है और आप आके ये देख रहे हो, ये मंदिर आपकी आँखों के सामने, तो आप क्या फील कर सकते हो? मैंने बस वही फील किया। अभी बयां तो नहीं कर सकती, मैं बता भी नहीं सकती। और जब भी मैं इस बारे में सोचती हूँ, मेरे मुँह चेहरे में एक अजीब सी स्माइल आ जाती है, अजीब सी सुकून मिल जाती है। तो अगर आप लोग सोच रहे हो आने का तो जल्दी आइए, इतना ज़्यादा मत सोचिए और बस आ जाइए। बाबा किसी को निराश नहीं करते, सब पे अपना प्यार लुटाते हैं। ठंड से बिल्कुल जम गए थे, पर यहाँ पर घंटी बजाना तो बनता है, तो मैं जल्दी से दौड़ के गई और घंटी बजा के बाबा को बोली, बाबा मैं आ गई। तो आप लोग भी जल्दी से जाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए। अभी मैं चलती हूँ, आप लोग भी जाइए। जय भोले, जय।